हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एनवायरनमेंट, इकोलॉजी एंड Biodiversity के ऊपर लेक्चर नंबर 11, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कुछ आपकी इंपॉर्टेंट इकोसिस्टम्स, उनके ऊपर डिटेल स्टडी करेंगे, प्रॉपरली उन्हें परखेंगे, उन्हें समझेंगे कि क्या होता है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वही इकोसिस्टम्स आपके लिए मैं लेके आया हूँ। क्योंकि मेरे कुछ दोस्तों की शिकायत थी कि सर हाँ ये कुछ ज़्यादा डीप में हो गया है, बाकी सब आ, हम भूल जाएंगे ऐसा। देखो ऐसा नहीं है, चाहे आपका ये नेशनल लेवल एग्जाम नहीं है, स्टेट लेवल है, फिर भी आपको ये प्रॉपरली पता होना चाहिए। आपको नॉलेज की ओर जाना है, मैं यही कहूँगा, आपको बाकियों से हटके आगे निकलना है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल कर रहा हूँ, अपनी ड्यूटी निभा रहा हूँ। अब आपके एंड पे है आप इस वीडियो से कितना लेना चाहते हो, आपके एंड पे है आप इस वीडियो से कितना नोट डाउन करना चाहते हो। मेरी ड्यूटी है कि आप तक सारी नॉलेज पहुंचाऊं ताकि एग्जाम में आपके सामने कुछ भी आ जाए तो आप उसका आंसर आराम से दे सके। और साथ में मैं यही कहूंगा, देखो एग्जाम अभी थोड़ी सी दूर है, लेकिन आप जितना नॉलेज अभी पालोगे तो बेटर है, ना कि इस एग्जाम में, आने वाले कई एग्जाम में आपको ये नॉलेज मदद करेगी। ठीक है, तो नॉलेज के लिए जाया करो। मैंने आपको हर एक वीडियो में यही बोलता हूँ, कोई एक पर्टिकुलर एग्जाम को टारगेट कभी नहीं करना होता, मेन चीज ये भी होती है। आगे बढ़ते हैं। आज जैसे मैंने आपको बताया हमने कुछ इसमें इंपॉर्टेंट इकोसिस्टम्स पढ़नी है, तो पहले मैं बता दूं हमने कौन कौन सी ecosystem आज के, आज के लेक्चर में पढ़नी है। मैंने एग्जाम देखे तो जो जिनके रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो उसमें मैंने यही देखा, first one is your estuaries. Estuaries के रिलेटेड आ सकते हैं क्योंकि एक, एक इंपॉर्टेंट ecosystem है, मोस्ट प्रोडक्टिव ecosystem है। सेकंड ecosystem में हम जो बात करने वाले हैं that is your mangroves, and the third ecosystem that we are going to discuss that is your coral reef. ये तीन ecosystem आज ही के हम लेक्चर में पढ़ लेंगे। ये आपका सेकंड लास्ट लेक्चर है, कल आपको लास्ट लेक्चर मिल जाएगा, कल आपका Biodiversity लेक्चर खत, Biodiversity टॉपिक खत्म हो जाएगा। कल के लेक्चर में हम कुछ आपके ग्लोबल वार्मिंग, कुछ आपके जो environmental issues हैं उनके बारे में कुछ डिटेल स्टडी करेंगे। एक बड़ा सा लेक्चर वो आएगा, उसमें हम डिस्कस कर लेंगे सब कुछ। तो आज आपका सेकंड लास्ट लेक्चर, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो पहली ecosystem जैसे मैंने आपको बता दिया एस्चुराइन हमने ecosystem सबसे पहले पढ़नी है। ठीक है, आप सभी को याद होगा जब हमने ecosystem के बारे में पढ़ा। देखो अभी अभी आपको सब कुछ याद दिलाता हूं, घबराने वाली कोई बात नहीं है। Ecosystem सर आपने बताया था that ecosystem are of two types. Ecosystem को हमने दो में बांटा था, first one is your terrestrial and the second one is your aquatic. और टेरेस्ट्रियल ecosystem में भी हमने कुछ इकोसिस्टम्स डाले थे, जैसे आपका फर्स्ट वन आ गया था फॉरेस्ट। ठीक है, फर्स्ट ये टेरेस्ट्रियल में हमने कौन कौन से डाले थे? फॉरेस्ट। फॉरेस्ट के साथ हमने डाला था डेजर्ट, आप सभी को याद होगा, याद नहीं है तो अभी याद दिला देंगे। ग्रासलैंड, देन टुंड्रा, ये कुछ ecosystem थे इन इन टेरेस्ट्रियल, जिसका हैबिटेट क्या होता है? लैंड। एक्वेटिक का हैबिटेट होता है वाटर। ठीक है, वाटर में हमने पढ़ा था फ्रेश वाटर, सा, साथ में हमने पढ़ा था third one, second one brackish, brackish water, third one आपका आता है सिलाइन। फ्रेश वाटर तो हो गया नदियों का पानी, मीठा पानी, जिसकी पीपीटी होती है। देखो इधर से भी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेश वाटर की कितनी पीपीटी होती है। पीपीटी होता है प-, पार पर थाउजेंड, ठीक है। तो फ्रेश वाटर की आपकी पीपीटी होती है बिलो फाइव, याद रखना बिलो फाइव, जीरो टू फाइव आप लिख सकते हो। मतलब ये एक मीठा पानी होता है, इसमें खारापन आपका जो, अ, होता है वो कम होता है। ब्रैकिश वाटर में आपका हो जाता है थोड़ा सा सलाइन वाटर आपका आ जाता है, डेट इज योर, ये आपका लाई करता है फाइव टू थर्टी फाइव के बीच में, फाइव से ज्यादा थर्टी फाइव के बीच में। और सलाइन वाटर की जब हम बात करते हैं तो सलाइन की आपकी हो जाती है अबव थर्टी फाइव। आप सभी को याद होगा ये सब कुछ, ठीक है, क्योंकि सलाइन वाटर इज, uh, आपका खारा पानी आता है जो आपको ओशंस में मिलेगा। ब्रैकिश वाटर की पीपीटी कितनी है, फाइव टू थर्टी फाइव। ये आपका ना ही मीठा होता है ना ही आपका, अ, खारा पानी होता है, ये ब्रैकिश वाटर होता है, दोनों का मिक्सचर होता है, आप मान सकते हो। इन दोनों के बीच में लाई करता है, उनके बीच के ट्रांसिशनल पीरियड, आपके ट्रांसिशनल एरिया को हम बोल सकते हैं ब्रैकिश वाटर। तो ब्रैकिश वाटर में ही आपका पहला ecosystem आ जाता है, that is your estuarine. Estuarine के बारे में मैंने आपको बताया भी था जब हमने पढ़ा था which is the most productive ecosystem estuarine. तो एस्चुराइन जो ecosystem था वो क्या था सर? आपने बताया था वो एरिया, एस्चुराइन वो एरिया है जहां पे नदी, नदी के बारे में आप सभी को पता होगा, ये नदी आ गई, बड़े से समुद्र के साथ मीट करती है, उस एरिया को हम बोलते हैं एस्चुरीज। उस ट्रांसिशनल एरिया को हम बोलते हैं एस्चुरीज। उस इकोटोन को हम बोलते हैं एस्चुरीज। इकोटोन भी याद है कि नहीं? यस सर, इकोटोन आपने बताया था जहां पे दो आपके ecosystem मिलते हैं, तो दो ecosystem इधर नहीं मिल रहे, एक आपका रिवर्स ecosystem आज आप मान सकते हो, ठीक है, ये रिवर मिल रही है, एक दूसरी तरफ से आपका कौन सा ओशनिक। जब इधर मिल रही है, ये जो आपका इस एरिया को हम बोलेंगे इकोटोन। इकोटोन तो बोल दिया सर, साथ में इकोटोन में ही आपका आ गया एस्चुराइन ecosystem भी, ठीक है। तो एक बार मैं आपको डायग्राम के थ्रू बता देता हूं। तो जैसे आप ये इमेज देख सकते हो आपकी स्क्रीन के सामने है, ठीक है, ये आपका आ गया ओशनिक वाटर, ये आपका आ गया फ्रेश वाटर, ठीक है। अब आपको पता है एक होती है ट्रिब्यूटरीज, एक होती है आपकी डिस्ट्रीब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज होगी जहां जब दो रिवर्स मिल जाती हैं, आपकी जो सहायक आपकी नदियां हो जाती है वो आपकी ट्रिब्यूटरीज। अब एंड में क्या हो जाता है, जब वो ओशन, ओशन में मिलने वाली होती है तो वो आगे बढ़ जाती है, ऐसे डिस्ट्रीब्यूटरीज होगी, ठीक है, ये आपकी डिस्ट्रीब्यूटरीज होगी। और ये जो आपका ट्रांसिशनल एरिया है इसको हम बोलते हैं इकोटोन आपका आ जाता है, ये इकोटोन ही आ गया ना, और साथ में यही आपका आ जाता है estuaries. And these are the most productive, आपने याद रखना है। इधर से ही आपको सब कुछ हो गया, आपसे पूछा जा सकता है एस्चुरीज क्या है, आपने बताना है सर ये एक इकोटोन भी है, ये आपका एक ट्रांसिशनल एरिया है, सर ये आपका इधर कौन सा पानी मिलेगा, सर इधर खारा पानी मिलेगा, यही आपकी पहली करेक्टरिस्टिक्स आ गई। देखो इधर ही लेक्चर में जो मैंने अभी समझा दिया ना, इधर ही आपकी समझो कहानी आधे से ज्यादा एस्चुरीज के बारे में खत्म होगी।
मेरा यही है कि आपको थ्योरेटिकल पे इतना नहीं जाना, कंसेप्ट पे जाना। इधर मैंने आपको कंसेप्ट दिया, अब हम थ्योरी पढ़ेंगे, आप खुद कहोगे सर आंसर तो आसानी से निकल गया। तो देखते हैं अब आगे मैंने क्या लिखा है, ठीक है। देखो सब कुछ आपका आंसर खुद बोलेंगे। देखो अभी, an estuary is a place where a river और a stream opens into the sea. इसको कोई समझाने की जरूरत है, वही मैंने बोला। एस्चुरी वो जगह है जहां पे river opens into a sea, जहां पे वो, अ, रिवर जो है सी के साथ मिलाप करेगी, उधर उसका मिलन होगा, उस एरिया को हम बोलेंगे एस्चुराइन। सेकंड अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एस्चुरीज में कौन से तरह का पानी मिलता है, आपने बताना सर ब्रैकिश वाटर, जिसका सलाइन वाटर 5 टू 35 के बीच में लाई करता है, ठीक है, 0 टू 35 कामी जगह आपको मिलेगा, 5 टू 35 ज्यादा करेक्ट ऑप्शन है। And with one और more rivers और streams flowing into it and with a free connection to the open sea. Second चीज मैंने क्या लिखी है, at the estuaries fresh water carrying fertile soil, silt sorry, and run off from the land mixes with the salt sea water. यही आपने देखा, आपने इमेज में सब कुछ परखा, देखा कि नहीं देखा? यस सर, आपने अभी बताया जो आपका फ्रेश वाटर होता है, इधर से आपका फ्रेश वाटर स्टार्ट हुआ। सर जो आपका फ्रेश वाटर है वो अपने साथ सारा का सारा सिल्ट अपने साथ लेके आया, आया होगा, सारा का सारा सिल्ट क्या होगा, इधर एस्चुरीज में जमा हो जाएगा और इधर पानी जो है आपका इधर मिक्स आपका ओशन में चला जाएगा, ठीक है, and, uh, form the land mixes with the salty sea water. आगे लिखा है estuaries form a transitional zone. यही अभी मैंने बताया, आपसे पूछा जा सकता है which of the following is a transitional zone. तो उधर अगर आपको ऑप्शन होगा एस्चुरीज, आपने बताना yes sir estuaries is a transitional zone. Transitional zone is that area between two ecosystem, जो दो ecosystem के बीच में जो एरिया होता है उसे हम बोलते हैं transitional zone. Example of estuaries, ठीक है, अब आपसे पूछा जा सकता है एस्चुरीज की थोड़ी एग्जांपल आती है, एक तो रिवर माउथ आ गया जो अभी मैं आपको बताया, कोस्टल बेस भी आपकी जो होते हैं वो भी आपके एस्चुरीज की आ जाते हैं, टाइडल के मार्शेज, लगून्स, डेल्टास, डेल्टास भी आपको पता है इधर ही मिलते हैं। तो ये आपने कुछ इंपॉर्टेंट आपकी एग्जांपल आती है एस्चुरीज की, ये आपने याद रखनी है। आपसे पूछा जा सकता है which of the following is not the example of estuaries, तो आपने बता देना है। All the plants and animals in the estuaries are subjected to variations in salinity to which they are adapted, और उस मेथड को बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन, ठीक है। अब क्या होता है, आपको मैंने बताया कि इधर आपको कितनी सैलिनिटी मिलेगी, सर आपने बताया 5 टू 35 के बीच में इधर लाई कर सकती है। तो 5 के बीच में इधर थर्टी, 35 के बीच में जो लाई करेगी, तो ऑब्वियस ही बात है, अ, मैक्सिमम जो प्लांट्स होते हैं ना, मैक्सिमम नहीं, अ, कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो, अ, आपका खारा पानी नहीं झेल सकती। तो all plants and animals in the estuaries are subjected to variation. तो ऐसे प्लांट्स इधर जी पाते हैं जो अपने में वेरिएशंस ला सकते हैं, जो अपने आप को मौसम के अनुसार टाल सकते हैं, ठीक है। All the plants and animals in the estuaries are subjected to variation salinity to which they are adapted, और इस मेथड को बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। उनमें ये काबिलियत होती है अपने में सैलिनिटी पावर सहने की।
कभी कभार ये सैलिनिटी पावर जब बढ़ गई तो इसको सह लेते हैं और अच्छी तरीके से सह लेते हैं, तो उन वो प्लांट्स इधर एग्जिस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और आपसे पूछा जा सकता है इस मेथड को कौन सा बोलते हैं, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशंस। अब करेक्टरिस्टिक्स देखो मैंने ये लिखी है, इसमें कुछ समझाने की जरूरत, आपसे पूछा जा सकता है which of the following is not the characteristics of a आपका एस्चुरीज, तो पहला आंसर आपका होना sir that transitional zone is it is, second brackish water it have and it is the most productive zone, इधर बहुत ज्यादा प्रोडक्शन पाई जाती है इधर आपका। अब देखो प्रोडक्शन क्यों पाई जाती है, अब ये भी मेन रीजन आ जाता है। देखो इधर आपका आ गया, ये हमने बनाई डिस्ट्रीब्यूटरीज, इधर आपका आ गया ओशन, ठीक है। अब ये जो आपकी डिस्ट्रीब्यूटरीज आई, ओशन में तो चलती हैं लहरें, लहरें क्या करती हैं, इधर आके रुक जाती हैं। अब ऑब्वियस ही बात है जो ऑर्गेनिजम्स हैं उन्हें डिफरेंट डिफरेंट पर्पज के लिए, रिप्रोडक्शन करने के लिए, जर्मिनेशन करने के लिए और भी कोई भी प्रोसेस करना है, उसके लिए थोड़ा सा अच्छी जगह चाहिए, मतलब जहां टिकाऊ जगह चाहिए, तो वो जगह इन्हों इन्हें इधर ही मिलती है, ठीक है। और मैंने आपको क्या बताया था sir, ecotones are the most productive area, मतलब मैंने आपको बताया था, देखो आपका ये आपका इकोटोन आ गया, ये एक ecosystem, ये दूसरा ecosystem, इनके बीच का जो एरिया होता है इधर आपको सबसे ज्यादा स्पीशीज मिलेंगे। क्यों? क्योंकि कुछ स्पीशीज होंगे इधर जी सकते हैं, कुछ स्पीशीज होंगे इधर जी सकते हैं, और कुछ स्पीशीज होंगे जो दोनों में जी पाएंगे, तो दोनों की इधर इनको बेनिफिट्स मिल रहे हैं। तो जहां दोनों के बेनिफिट्स मिल रहे हैं तो वो ज्यादा बेनिफिशियल होगा। तो उस कारण आप कह सकते हो that it is a most productive zone भी आपका एस्ट्रीज में गिना जाता है। इंपॉर्टेंस, ठीक है, they are the most productive, मैंने आपको बता चुका हूं, वेटलैंड से भी ज्यादा प्रोडक्टिव है in the water because of the mixing of fresh water and saline water zone where marine organisms of both the ecosystems meet, ठीक है। अब इधर देखो जो फ्रेश वाटर में रहना चाहता है और जो सलाइन वाटर में रहना चाहता है, उनको दोनों की करेक्टरिस्टिक, दोनों का बेनिफिट मिल जाए, इसलिए वो कहां पे रहने आ जाते हैं, एस्ट्रीज में। तो that estuaries are the most productive. अब आपसे पूछा जाए सर एस्ट्रीज सबसे ज्यादा इंडिया में कहां पाई जाएगी, देखो एस्ट्रीज उधर ही पाई जाएंगी जहां पे सी और आपका आ, उसका मिलाव हो रहा है, दैट इज योर ओशन। तो सी और आपका उसका मिलाव कहां पे होता है, देखो मैं इंडिया बना देता हूं इधर, ठीक है, ये इंडिया आ गया। अब मैक्सिमम रिवर्स ये आ जाती है इधर से, ठीक है, सॉरी अगर थोड़ा सा गलत गुलत बन गया तो स्क्रीन पे तो ऐसे ही बनता है। तो ये आपका आ गया ओशन, ये इधर से आपकी आ गई गंगा रिवर, यमुना रिवर, आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर, इधर से जहां से भी आपकी मैक्सिमम रिवर। अब मैक्सिमम रिवर आपसे पूछा जा सकता है sir that it is found on the eastern side या साउथ ईस्टर्न साइड आप मान सकते हो, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये चीजें आपने कुछ खुद भी एनालाइज करनी होती है, मैंने आपको रिवर्स के बारे में बताया है, तो ज्यादातर आप देख सकते हो एस्ट्रीज इधर बनेगी। मैं बोलूं नहीं एस्ट्रीज इधर बन रही है, क्या इधर एस्ट्रीज बन सकती है? नहीं सर, इधर तो ओशन है ही नहीं, ठीक है। तो इन चीजों का ध्यान रखना होता है। दैट सेकंड पॉइंट बोल रहा है it is a ecotone region like mangroves वगैरह है फार ग्रेटर प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, आप पढ़ सकते हो, सब कुछ ऊपर पढ़ चुके हैं। मैं जो आपको समझा चुका हूं यही बस वर्डिंग में मैंने लिखा है, यही मैंने अंग्रेजी में लिखा है और कुछ नहीं। Also an estuary has a very little wave action, so it provides a calm refuge. देखो ये चीज भी मैं आपको बता चुका हूं, उधर लहरें चलती हैं, लहरों में क्या होती है, जो आपके उधर के इकोसिस्टम्स में जो आपके रहने वाले जीव जंतु हैं उन्हें प्रॉब्लम होती है, तो इधर जो वेव एक्शन है कम रहता है तो उन्हें कामनेस मिलती है, तो वो क्या करते हैं, ये इनके लिए आइडल रीजन माना जाता है। आपसे पूछा जा सकता है एस्चुरीज ओशन में क्यों नहीं, एस्चुरीज के स्पीशीज ओशन में क्यों नहीं रह पाते। आपने बताना है सर उधर जो वेव्स हैं, वेव्स के दब-, दबाव के कारण वो उधर नहीं रह पाती, उन्हें उधर प्रॉपर रिप्रोडक्ट नहीं कर पाते, जर्मिनेशन नहीं कर पाते, बाकी जो भी प्रोसेसेस हैं, जो भी काम है वो नहीं कर पाते। Estuaries are very more, uh, productive area throughout the world with about 60% of the world population living with, uh, estuaries and the coast. ये आपको मैं बता चुका हूं। अब बात करते हैं एस्चुरीज में किस किस तरह के वेजिटेशन मिलेंगे। Only certain types of plants and animal adapted to the brackish, brackish water मिलते हैं, तो ब्रैकिश वाटर जो जिसको सह सकता है, जो बंदा ब्रैकिश वाटर सह सकता है वो ही आपको इधर मिलेगा। Factors influencing the distribution of organism in estuary are its salinity and the amount of flooding. अब इधर भी एक इंपॉर्टेंट बन जाता है, एस्चुराइन वेजिटेशन के लिए आपका ग्रोथ फैक्टर क्या है, ये पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। एस्चुरीज के लिए क्या क्या ग्रोथ फैक्टर्स है, तो आपका आंसर है सर उसे चाहिए एक saline water and the flood, flooded water, ठीक है। ये दो पॉइंट याद रखना, ग्रोथ फैक्टर क्या क्या है, सैलिनिटी एंड फ्लड। आगे लिखा है in general the flicto, phytoplankton of estuaries. अब ये चीज आपने याद रखनी है, ये आपको याद करनी पड़ेगी, ये देखो कुछ चीजें होती हैं याद करनी पड़ती हैं, कुछ फैक्ट्स होते हैं, ये आपको याद करनी पड़ेंगे। तो एस्चुरीज में आपको किस किस तरह के जीव जंतु मिलेंगे, तो ये आपके नाम है green algae, diatoms, blue green algae, dinoflagellates, ठीक है। ये आपके कुछ फाइटोप्लैंक्टन्स हैं जिसके बारे में आपने पढ़ना। अब आपका आता है issue of Indian estuarine ecosystem. देखो पहले आपका आता है ecosystem, एस्चुराइन ecosystem सॉरी, फिर आता है इंडियन एस्चुराइन ecosystem. वो मैं आपको बता चुका हूं कौन से रीजन में आपका एस्चुरीज बनेगी। अगर मैं बात करूं दिल्ली वाली साइड आपके एस्चुरीज है, ऐसी पॉसिबिलिटी है? नो सर, उधर पॉसिबिलिटी नहीं है। नहीं, राजस्थान वाली जगह आपकी एस्चुरीज है तो उधर भी पॉसिबिलिटी नहीं है। हमें उधर चाहिए रिवर भी चाहिए एंड सी भी चाहिए, जहां पे उनका मिलाव हो रहा होगा उस रीजन को हम बोलते हैं एस्चुरीज, ठीक है। तो अ, मैंने आपको इंडियन के बारे में तो बता दिया। अब बात आती है उनमें इश्यूज क्या आ रहे हैं, उनमें प्रॉब्लम्स क्या आ रहे हैं। पहला प्रॉब्लम तो सबसे बड़ा, जो दुनिया का सबसे बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है, इस पूरी पृथ्वी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, डैट इज योर पोल्यूशन। वो तो हर जगह है, उसने हर जगह अपने पांव पसाया है। तो इंडस्ट्रीज क्या करती हैं, अपना सी में पा-, अ, गंदा, अ, माल मुत, अ, आप कह सकते हो सॉरी, तो आपने ग-, जो रिवर्स में अपना गंद डाल देंगे, जब गंद डाल देंगे तो वो गंद आपका ओशंस में भी आ जाएगा, तो ऑब्वियसली बात है एस्ट्रीज भी आपका क्या होगी, इफेक्टेड होगी। रिक्रिएशनल बोटिंग एंड फिशिंग, अपने खुशी के लिए, रिक्रिएशन के लिए, जॉय के लिए उधर बोटिंग की जाती है, फिशिंग की जाती है, तो वो भी एक तरह के एस्ट्रीज को हार्म पहुंचा रहे हैं। Expansion of urban and rural settlements, over exploitation of target fish stock, ठीक है, फिशिंग आप ज्यादा करते हो, उधर आपकी अर्बनाइजेशन ज्यादा हो रही है, उधर लोग सॉलिड वेस्ट ज्यादा दफना रहे हैं, इंडस्ट्रीज के बारे में ऊपर बढ़ चुके हैं। Destruction of biodiversity through pond seed collection and operation of small mesh nets, ये भी ऊपर मैं बता चुका हूँ, ठीक है। Submergement of catchment area due to rising in water level, अब क्या हो रहा है, उधर का जो एरिया है वो सबमर्ज भी हो रहा है, अंदर दफनाते भी जा रहा है, दफन होते जा रहा है। क्यों? क्योंकि वाटर लेवल बढ़ते जा रहा है, वाटर लेवल बढ़ते जा रहा है तो आपकी वो लैंड एरिया भी कम होते जा रहा है। तो ये कुछ इसके इश्यूज हैं, आपसे पूछा जा सकता है which of the following is not the issue of a estuaries, तो आपको ये इश्यूज पता होना चाहिए। बेसिक इश्यूज है, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर मैं ये चीज नहीं पढ़ाता तो एकदम से आपको नहीं पता चलता कि हाँ एस्ट्रीज में क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं बता दूं ये कुछ इंपॉर्टेंट आपकी प्रॉब्लम्स है जो आप खुद भी पढ़ सकते हो। अब सेकेंड ecosystem हमने आज के लेक्चर में पढ़ना है, दैट इज योर मैनग्रोव्स, ठीक है। मैनग्रोव्स क्या है? Mangroves represent a characteristic littoral forest ecosystem. ये एक फॉरेस्ट ecosystem है जो आपको सी शोर के किनारे पे मिलेगा, सी के किनारे में मिलेगा। These are mostly evergreen forest and grow in sheltered low lying coast, estuaries, mud, mud flats, tidal creek. अब ये जो मैनग्रोव्स है ना, ये आपको मैनग्रोव्स कहाँ पे मिलते हैं? मैनग्रोव्स आपको एस्ट्रीज में ही मिलते हैं मैक्सिमम। ये आपका आ गया सी, ये आपका आ गया ओशन, ठीक है। अब इधर कुछ आपके प्लांट्स, इधर आपका फॉरेस्टेड एरिया जो आ जाता है, इसमें आपको हम बोलते हैं कुछ आपके इधर मैनग्रोव्स प्लांट है, मैनग्रोव ecosystem है, ठीक है। अब इधर से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ये जो मैनग्रोव्स हैं ये कौन कौन से एरिया में मिलेंगे। देखो ये मैनग्रोव्स आपको सिर्फ और सिर्फ tropical and sub tropical area में ही मिलेंगे, आपने याद रखना है। आपसे पूछा जाता है मैनग्रोव्स कहाँ पे मिलेंगे, tropical and sub tropical region में पढ़ेंगे। मैंने आपको ज्योग्राफी में बताया ट्रॉपिकल रीजन के बारे में, सब ट्रॉपिकल रीजन के बारे में। फिर बात होती है mangroves grow below the high water levels of spring tides, तो कहां पे ग्रो करते हैं? देखो अभी हमने ऊपर क्या पढ़ा सर, आपने एस्ट्रीज पढ़ाई। एस्ट्रीज ना लैंड के लैंड पे बेसिस है, लैंड के अकॉर्डिंग है। लेकिन अगर मैं बात करूं मैनग्रोव्स, मैनग्रोव्स में आपके मैक्सिमम आपके प्लांट्स आ जाते हैं, ये प्लांट्स से ट्री के रिलेटेड है, ठीक है। मैनग्रोव्स, और ये जो मैनग्रोव्स हैं ये एस्ट्रीज में ही ज्यादातर पाई जाती है, उसी ecosystem में आपको मिलेंगी। Grow below the high water level of spring tides. Mangroves are highly productive ecosystem. Estuaries में पा रहे हो तो आप कह सकते हो ये भी हाईली प्रोडक्टिव होती हैं। एंड द ट्रीज में vary from height to eight to twenty metre, आठ से बीस मीटर के बीच में इनकी आपको डायमेंशंस मिलेगी। They protect the shore line from the effect of cyclones and tsunami. अब क्या होता है, ये जो इसकी रूट्स हैं, रूट्स क्या करती है, पकड़ के रखती है, आपको सबमर्जन में मदद करती है, बचाती है कि सबमर्ज ना हो जाए। तो अगर उधर साइक्लोन्स या सुनामी आ जाए तो आप कह सकते हो कि ये जो आपकी मैनग्रोव्स है, मैनग्रोव्स आपको उधर से बचाती है, क्योंकि ये भी एक इकोटोन में ही मैक्सिमम पाई जाती है, दो ट्रांजिशनल एरिया में ही पाई जाती है। Since mangroves are located between the land and sea, they represent the best example of ecotone. वही मैं आपको बताया इकोटोन, ये आपके लैंड और सी के बीच में पाए जाते हैं। आपको इधर इमेज दिखाता हूँ, ये आप इमेज देख सकते हो, ये आपकी आ गई, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं आपके मैनग्रोव्स कहाँ पाए जाएंगे, आप देख सकते हो मैनग्रोव्स इधर किनारे किनारे पे ही है, इधर मैनग्रोव पाया जाएगा नहीं, कतई ही नहीं। तो मैनग्रोव्स भी आपको कहाँ पे, सी के किनारे में ही मिलेंगे। आगे क्या लिखा है मैंने, कहाँ पे गए, हाँ कहाँ, हाँ इधर थे। मैनग्रोव्स आर श्रब्स और small tree that grow in coastal saline और ब्रैकिश वाटर। तो मैनग्रोव कहाँ पे ग्रो करेंगे सर, ब्रैकिश वाटर। मैं आपको एस्ट्रीज बोल रहा हूँ, एस्ट्रीज से ही थोड़े से रिलेटेड है, उन्हीं से थोड़ा सा रिलेशन नाता रखते हैं। तो ये एक स्मॉल ट्री भी है, कोई बड़े बड़े पेड़ नहीं होते, छोटे छोटे पेड़ ही होते, श्रब्स की तरह ही होते हैं, and they grow in coastal saline water. Mangroves are salt tolerate tolerant trees are called halophytes and are adapted harsh coastal condition. अब मैंने आपको ऊपर क्या बताया सर, आपने बताया that they are found in brackish water, brackish water में ये पाए जाते हैं, तो खारे पानी में ये पाए जाते हैं। अगर ये खारे पानी में पाए जाते हैं तो उधर के जो जीव जंतु हैं उनमें कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, उनमें कुछ स्पेशल फीचर्स होने चाहिए। वो जो स्पेशल फीचर्स हैं कि ये खारे पानी को सह लेते हैं, उन स्पेशल फीचर्स को होते हैं हेलोफाइट्स, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है। They contain a complex salt filtration system and complex root system to cope with salt water. ये आपको मैं बता चुका हूं, उनके पास कुछ सॉल्ट ऐसा सिस्टम होता है, ऐसा एक रूट सिस्टम होता है जो उन्हें वेव एक्शन से भी बचाता है और खारे पानी के इफेक्ट से भी बचाता है। They are adapted to the low oxygen condition of waterlogged mud while other send vertical. देखो अब इधर से भी एक क्वेश्चन बनता है, ये जो आपकी आ, होती हैं मैनग्रोव्स, मैनग्रोव्स के भी दो वैरायटीज आती है, दो टाइप्स आती है। एक आपके आती है pneumatophores and the second one is stilt roots, ठीक है। इधर मैंने नीचे इमेज डाली है। न्यूमोटोफोर्स कौन कौन सी है, ये ये आपकी रही, इसकी आपकी रूट साइड साइड से वर्टिकली होती है। अगर इसकी बात करें, इसकी बाहर निकल जाती है ग्राउंड के, आप इधर देख सकते हो, आपके इधर मैंने क्या लिखा है, डैट न्यूमोटोफोर्स और air roots of the mud, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसकी जो रूट्स होती हैं वर्टिकली बाहर आ जाती हैं और मड के बाहर आ जाती है। लेकिन अगर बात करें ये जो सिल्ट रूट्स है, स्टिल्ट रूट्स है, इसका क्या होता है, इसकी रूट्स ग्राउंड लेवल के ऊपर आ जाती है, ट्री के ऊपर आ जाती है, ठीक है। आप देख सकते हो ये ये आपका रहा, इसमें क्या होता है, आपकी जो रूट्स हैं बाहर आ गई हैं, ठीक है, अंदर नहीं रही, तो इसको हम बोलते हैं स्टिल्ट रूट्स। लेकिन इसमें क्या होता है, वर्टिकली आती है, ठीक है। ये आपका आया प्लांट, तो प्लांट में इधर इधर ऐसे आ गई, ऐसे, ठीक है। तो ये जो हमने वर्टिकल बनाया, ठीक है, ये देखो वर्टिकल किस किस तरह के होते हैं, देखो ध्यान से।
ये आपका आ गया, समझ लो ये आपका प्लांट ले लेते हैं, ठीक है। ये आपका प्लांट आ गया, प्लांट के ऊपर की ओर ये जाते हैं, अप की ओर जाते हैं, रूट एयर रूट सब इन्होंने लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो ये आपके होते हैं न्यूमेटोफाइट्स, कुछ इस तरह के इसके रूट्स होते हैं, ऊपर की ओर जा रहे होते हैं। तो ये आपके होते हैं न्यूमेटोफाइट्स। अगर टिल्ट रूट की हम बात करें, टिल्ट रूट का क्या होता है, ऐसे ऐसे रहते हैं, ये आप नीचे इमेज में परख सकते हो, ये आपकी रही, ठीक है। ये आपके टॉप वन आपकी, आपकी आ गई न्यूमेटोफाइट्स और दूसरा आपका टिल्ट रूट्स, ठीक है। आगे बढ़ते आप देख सकते हो इंडिया के जो, जो मैनग्रोव जहां जहां पाए जाते हैं ये आगे। अब बात करते हैं कुछ इसकी इंपॉर्टेंस। देखो ज़्यादा डीप में नहीं जा रहा हूँ, ऊपर ऊपर से आपको बता रहा हूँ कि जो इंपॉर्टेंट आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसके बारे में ओवरव्यू पता होना चाहिए है कि आप पढ़ क्या रहे हो, किसके बारे में आपसे इसके बारे में कोई भी क्वेश्चन आ जाए इसका आंसर आसानी से दे सको। Mangrove plants have special root system, आप सभी को मैंने अभी बता दिया, उनमें क्षमता होती है कि वो पानी, खारा पानी सह सके, तो यही वही लिखा है। Mangrove moderate monsoonal tidal floods, इनमें इतनी भी क्षमता होती है कि जो टाइड्स, बारी बारी टाइड्स भी, बड़ी बड़ी वेव्स भी आ जाए उससे भी आसानी से सह लेते हैं। They prevent coastal soil erosion, they protect coastal land from tsunami, hurricanes and floods, उधर से ही प्रोटेक्ट करते हैं। Mangroves enhance the natural recycling of nutrients, ठीक है। मैनग्रोव जो है वो उधर की जो न्यूट्रिएंट्स है उन्हें भी नेचुरल आपके uh, बता दूं, अब इकोटोन है, इकोटोन में आपकी जो न्यूट्रिएंट्स है उधर रिसाइकल करने में आसानी हो जाती है। Mangrove supports numerous flora, avifauna and wildlife, provide a safe and favourable environment, आपको वो बता चुका हूँ, ब्रीडिंग के लिए, स्पॉनिंग के लिए, रेयरिंग और special ecotone are the best source, ठीक है, आप उधर आपका बेस्ट रहता है। They supply woods, firewood, medicinal plants and edible plants to local people. तो ये था आपका कुछ उसके रिलेटेड, ठीक है। अब लास्ट ecosystem हमारा आ जाता है कोरल रीफ, ठीक है। कोरल रीफ, कोरल रीफ के बारे में आपको देखो एक ही वर्ड पहले सबसे सामने याद आना है सर, लक्षद्वीप। जो लक्षद्वीप आपका आइलैंड है ना, it is made up of coral reef. क्या पता आपको यही क्वेश्चन आ जाए, ऐसा कौन सा आइलैंड है जो कोरल रीफ का बना है, कोरल रीफ का बना है, तो आपका आंसर है सर लक्षद्वीप। तो क्या है आपके कोरल रीफ के रिलेटेड, ठीक है। कोरल क्या है, आपको ये सी में मिलेंगे। आपको एक बार मैं इमेज दिखा देता हूँ, फिर आपको और क्लियर हो जाएगा। ये आप देख सकते हो कोरल रीफ की इमेज, ठीक है, ये आपके सामने ये रंगीन आपको जब पानी में दिखता है तो यही आपका कोरल रीफ है, ठीक है। तो ये कैसे बनता है इसके बारे में आपको बताता हूँ। ये एक बहुत ही हार्ड स्ट्रक्चर बन गया, वो देखो कितना स्ट्रक्चर है। ये आपका dead and decaying part of को, आपके जो पॉलिप्स होते हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, एक सिम्बायोटिक रिलेशन होता है दो ऑर्गेनिजम्स में, दोनों क्या करते हैं, एक एल्गी होता है, दूसरा आपका पॉलिप्स मान सकते हो। तो उसमें क्या होता है, आ, उनके बीच में एक सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। मैंने आपको सिम्बायोटिक रिलेशन के बारे में बताया था, उनके बीच में म्यूचुअलाइजेशन होती है, एक दूसरे के साथ रजा, रजामंदी होती है कि हाँ मैं तेरे लिए कुछ करूंगा तू भी मेरे लिए कुछ कर। तो एक दूसरे को शेल्टर प्रोवाइड करता है, दूसरा उसको खाना प्रोवाइड करता है। तो इससे क्या होता है, एक स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है। फिर इससे क्या होता है, जब ये इनका स्ट्रक्चर बन जाता है, ये आपका पॉलिप्स जो होते हैं ये एक कैल्शियम के बने होते हैं, इनकी जो स्ट्रक्चर होता है आपसे पूछा जाता है ये किसके बने होते हैं, तो आपका आंसर है सर कैलकेरस, मतलब कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम के सॉफ्ट स्ट्रक्चर से बने होते हैं। The polyps extract calcium salt from sea water to form this hard skeleton. उनके ऊपर क्या होता है, ये हार्ड स्केलेटन बन जाते हैं। और जब टाइम आता है, जब ये आपके स्केलेटन, जब ये आपके ऑर्गेनिजम्स हैं, जब इनकी डेथ हो जाती है किसी पर्पस के कारण, किसी भी रीजन के कारण, तो जब डेथ हो जाती है ये क्या होते हैं, अपने जितने भी स्केलेटन है उसे अपवर्ड की ओर छोड़ देते हैं, खुद उधर बेंड डाउन हो जाते हैं, उधर आप कह सकते हो दफन हो जाते हैं। Cemented calcareous rocky mass collectively called corals, और उसे हम बोलते हैं कोरल्स, ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं, कोरल्स, क्योंकि इनके साथ जब एल्गी होता है ना, एल्गी होता है रंगीन कलर का होता है, तभी हमें ये बड़ा रंगीन रंगीन दिख रहा होता है सी में। When the coral polyps die, जब ये डाई हो जाते हैं, दे शेड देयर स्केलेटन, अभी मैंने ऊपर बताया, on which new polyps grow. The cycle is repeated for over millions of year, और ये साइकिल आपका मिलियंस ऑफ ईयर फॉलो होते रहता है, जिसके कारण कोरल से बनते रहते हैं, बनते रहते हैं, बनते रहते हैं, और एक टाइम पे कभी कभार इधर एक शैलो रॉक भी बन जाता है और आइलैंड भी कभी कभार बन जाता है। These layer at different stages give rise to various marine landforms. One such important landform is coral reef, और इस लैंडफॉर्म को पूरा नाम दिया जाता है कोरल रीफ, ठीक है। जब ये आपसे पूछा जा सकता है किन की डाइड होते हैं, जब ये आपकी पॉलिप जब डाइड हो जाता है, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है, तब ये कोरल रीफ बन जाता है। Coral reef over a period of time transform और evolve into a coral island, और कभी कभार इतना ज्यादा इनका इकट्ठा होता है, इतना ज्यादा कोरल रीफ बन जाते हैं कि वो आइलैंड तक बना देते हैं। One of its example is Lakshadweep. The coral occur in different form and colours depending on the nature of salt और constant they are made up of. ये आपको मैं बता चुका हूं। अब जो इंपॉर्टेंस में आता है कि इसके जो तीन फीचर्स इंपॉर्टेंट आते हैं, that is your first one is your fringing reef, second one is your barrier reef और एटॉल्स। तो आज का लेक्चर इधर ही खत्म हो रहा है, आप घबराओ मत, ये लास्ट पेज है, उसके बाद ये आपका आज का लेक्चर खत्म करूंगा। तो कोरल रीफ आपसे पूछे जा सकते हैं कितने वैरायटीज कितने टाइप्स के हो जाते हैं आपके। First one is your fringing reef. Fringing reef आपका बिल्कुल ही सी शोर के पास, आप नीचे में देखो जो आपको बिल्कुल सी शोर के पास मिलेगा, बिल्कुल साथ में मिलेगा, ये आपका सी का किनारा है, किनारे के बिल्कुल साथ में ही जो आपको पॉलिप्स मिल जाएंगे, आपको जो कोरल रीफ्स मिल जाएंगे, उसको हम बोलते हैं फ्रिंजिंग रीफ। फ्रिंजिंग रीफ के बाद आपका आता है बैरियर रीफ। बैरियर रीफ में क्या होता है, बीच में ब्रैकिश वाटर का रास्ता होता है, उनका जोन होता है, ठीक है। ये समझ लो आपका आ गया लैंड, ठीक है, ये आपकी लैंड ले लेता हूं, इसके बीच में पानी आ गया और इधर कोरल रीफ बने, ठीक है। इनके बीच में थोड़ा सा डिफरेंस है, इनके बीच में थोड़ा सा रास्ता है, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे बैरियर रीफ। और एटोल्स उधर क्या होता है, एटोल्स भी एक तरह के बैरियर रीफ की तरह ही होते हैं, बस इसमें क्या होता है ये सर्कुलर शेप में होते हैं, oceanic reef system surrounding a large central lagoon. पहले एक बार पढ़ लेते हैं क्या लिखा है, ठीक है।
फ्रिंजिंग रीफ के बारे में क्या लिखा है, it is also known as shore reef. Fringing reef are reef that grow directly from a shore. जो शोर, ठीक है, सी शोर मतलब जो किनारा, किनारा समझते हो ना वर्ड, किनारे पे ही बने उसको हम बोलेंगे फ्रिंजिंग रीफ। आपसे पूछा जाता है ऐसा कौन सा रीफ है जो किनारे पे ही बनता है, तो आपका आंसर है सर फ्रिंजिंग रीफ। A fringing reef run as a narrow belt 1 to 2 kilometer wide. This type of reef grow from a deep sea bottom with the seaward sea sloping. आपने इधर पढ़ लिया, coral reef do not extend outward because of sudden and large increase in depth. ठीक है, वो ज्यादा आउटवर्ड की ओर बाहर की ओर नहीं जाता क्योंकि उसकी ज्यादा सडन डीप वो नहीं होता। सी शोर की ऑब्वियसली बात है ज्यादा डीप नहीं होगा, डीप तो आगे बीचों बीच होता है, तो उसके कारण ये फ्रिंजिंग रीफ उनको नाम दिया जाता है जो बिल्कुल सी के किनारे पे बने। The fringing reef is by far the most common of the major three types. आपसे पूछा जाता है सबसे ज्यादा कौन से पाए जाते हैं, तो आपका आंसर है fringing reef, these are the most common. अब बैरियर रीफ कौन से होते हैं? They are extensively linear reef complexes that parallel a shore and separated from, from a lagoon. ठीक है, लगून से या आपके लगून से सेपरेटेड होते हैं। लगून क्या होते हैं, देखो आपका ये आ गया किनारा, इधर से मतलब पानी आ गया, ठीक है, इधर इधर पानी आ गया और इधर आपका आपके पॉलिप्स बन गए, इधर आपके कोरल रीफ बन गए। तो इनके बीच में कुछ डिफरेंस होता है, लगून का डिफरेंस होता है। आपसे पूछा जा सकता है बैरियर रीफ के बीच में आपको क्या मिलेगा, तो आपने बताना सर उनके बीच में हमें लगून वाटर मिलेगा। आगे बोला है the 1200 mile long Great Barrier Reef of the north east coast of Australia. हमने ईस्ट में पढ़ा था ग्रेट बैरियर रीफ, तो ये भी लगून आपका बैरियर रीफ ही है, ठीक है, उनके बीच में क्योंकि लगून वाटर है। नेक्स्ट आपका आता है atolls. An atoll is a रफली सर्कुलर ओशनिक रीफ सिस्टम। अब इसके रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा जाता है अटोल के बारे में, आपने यही याद रखना है, वो सर्कुलर में होता है, ठीक है, मान सकते हो ऐसे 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 सर्कुलर शेप में बना होता है। The lagoon has a depth 80 to 50, 150, बहुत ज़्यादा डीप होते हैं, आप ऊपर देख सकते हो 1 टू 2 किलोमीटर तक ही था, तो इसका बहुत ज़्यादा डीप होते हैं। May be joined with the sea water through a number of channels cutting across the reef, ठीक है। Atolls are located at great distance from deep sea shore, ठीक है, आप इधर देख सकते हो इमेज आपको बताई हुई है, ठीक है। पहले आपके आएंगे फ्रिंजिंग जोन, फिर बैरियर रीफ, बैरियर रीफ के बाद एटोल, एटोल तो बहुत ही दूर आपको मिलेंगे। Submarine features may help in formation of atoll such as submerged island और a volcanic cone which may reach a level suitable for coral growth, ठीक है, ताकि वो उस लेवल तक पहुंच सके जहां पे कोरल की ग्रोथ हो सके, ठीक है। आप देख सकते हो ज्यादा ऊपर तक नहीं गए, इधर तक ही गए हैं। तो ये देखो इसके रिलेटेड यही क्वेश्चन है, ज्यादा डीप में भी अब आप कह-, कहते भी हो तो इतना भी डीप में नहीं जाना। तो यही याद रखो, कोरल रीफ भी तीन तरह की है, fringing reef, barrier reef and atoll. Fringing reef आपका बिल्कुल सी शोर के किनारे पे मिलेगा, बैरियर रीफ के बीच में आपको लगून मिलेगा, बैरियर के बाद आपको एटोल, एटोल तो आप समझ लो बिल्कुल बीचों बीच मिलेगा। मोस्ट कॉमन है आपका fringing reef, barrier reef is less, आप सबसे कम, सबसे कम मिलेगा, और जो ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में हमने पढ़ा था ये सबसे ज्यादा आपको, ये आपका बैरियर रीफ की आपकी एग्जाम्पल आ जाती है।
होप सो आपको क्लियर होगा। देखो थोड़ा सा मैं मानता हूँ थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा ज़्यादा थ्योरेटिकल भी पार्ट है ये। तो एक बारी अगर आपका लेक्चर सुनने से, एक बारी आपका नोट बनाने से कुछ आपको ऐसी चीज़ें याद रह जाए तो क्या बुरा है। इसलिए मैं चाहता था ये आप पढ़ लो, क्या पता इसके रिलेटेड आपको क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मेरा फर्ज था, मेरी ड्यूटी थी, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि आप तक सारी नॉलेज पहुंचाई जाए, आप तक हर एक पॉइंट पहुंचाया जाए, ताकि आप एंड में, अ, जब एग्जाम हो आप कभी पछताओ नहीं कि हाँ काश ये चीज़ पढ़ ली होती, काश ये वाला पॉइंट पढ़ लिया होता। क्योंकि अभी भी मैं बताऊं, मुझे ऐसे स्टूडेंट्स के मैसेज आते हैं, सर मैं पॉइंट टू फाइव से रह गया हूँ, इस बार मुझे सिलेक्शन चाहिए ही चाहिए, सर मैं पॉइंट फाइव से रह गया हूँ, मुझे सिलेक्शन चाहिए चाहिए, मेरे घर पे ये प्रॉब्लम है, ये चीज़ है। तो ऐसे भी मैसेजेस हैं। देखो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। प्रॉब्लम हर एक इंसान की लाइफ में, मेरी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम है, लेकिन फिर भी मैं आपके सामने आता हूँ, एक हैप्पी फेस लेके आता हूँ, एक हैप्पी लेक्चर लेके आता हूँ। कभी मैं उन प्रॉब्लम को सोचता नहीं हूँ कि हाँ आप ऊपर टाइम देख सकते हो, अभी नौ बज रहे हैं, आप ऊपर टाइम देख सकते हो, और ये दस बजे मैंने अपलोड करना लेक्चर, ठीक है। अभी प्रॉपरली एडिटिंग करूंगा, एडिटिंग के बाद आपको पता है थंबनेल, एक वीडियो लेक्चर बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम है, लेकिन ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने ली है, ये मैंने ड्यूटी ली है कि आप तक ये लेक्चर पहुंचाना है। तो वही चीज़ है, अपने अंदर कुछ करने की क्षमता रखो, कोई दबाव में आके कुछ ना करो, ठीक है। अगर आपको लगता है कि ये इररेलेवेंट लेक्चर है तो आप स्किप कर सकते हो, you are not paying any penny any charge for this lecture, ठीक है। आप पे डिपेंड है कि आप कितना ले सकते हो, जरूरी नहीं है आपने इधर से ही पढ़ना है, आप बाय सर्च कर सकते हो Biodiversity फ्रॉम अदर चैनल्स, उधर से भी पढ़ सकते हो। अगर वो थोड़ा पढ़ाते हैं आप उधर से पढ़ सकते हो, नो डाउट। मुझे जो रेलिवेंट लगा मैंने पढ़ाया। अब एक लेक्चर और आएगा, वो भी थोड़ा सा बड़ा लेक्चर जाने वाला है, उसमें हम डिस्कस करेंगे आपके कुछ इश्यूज, आपके environmental issues, जो वही चीज़ मैं डिस्कस करूंगा जो आपको उसके जिसके बारे में आपको नहीं पता होगा। आप मतलब बेसिक थोड़ा सा आपको उसका ओवरव्यू दूंगा। तो यही अपना लेक्चर रखते हैं। अब देखो मैं अपना आपके लिए इतना सब कुछ कर रहा हूँ, आपका भी फर्ज बनता है कि आपको इसको दूसरे लेवल तक पहुंचाया जाए। आप आगे शेयर कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए तो और दोस्तों तक पहुंचाइए। आप जितने भी सोशल मीडिया में उधर हर जगह शेयर कीजिए। तो आज के लिए हम अपना लेक्चर इतना ही रखते हैं। होप कि आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो मिलेंगे कल नए लेक्चर के साथ और Biodiversity के लास्ट पार्ट के साथ। Biodiversity का द एंड करने के लिए मिलना कल मेरे साथ दस बजे। तो आज के लिए इतना ही। तो thank you guys, have a good day and enjoy your day guys.